So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हम बात करने वाले हैं Simone de Beauvoir. This is the fifth lecture on Feminism. सबसे पहले मैं बता दूं, मैं ऑलरेडी तीन चार लेक्चर्स बना चुका हूं, आप उन्हें ज़रूर देखें, तभी यहाँ पर आइए, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। देखो, Feminism है, घुमा फिरा कर बातें तो वही होनी है, बस ये है कि सबके अगर इंडिविजुअल तौर पे आप अपने तरीके से, आप अपनी understanding, comprehension of the matter के हिसाब से चीज़ें होगी। अब Simone de Beauvoir जो बात करेगी वो थोड़ा अपने हिसाब से करेगी, लेकिन घूम फिर के जो एक बेसिक फिलोसफी है Feminism की, उसी के बारे में बात करेगी। You can go to my about section in the channel, you can read everything there about me, मेरा जो अकेडमिक जो कुछ भी है, and you can follow me on Instagram, Dana Multitasker is the name. And ठीक है, so let us start. Simone de Beauvoir, the pronunciation is Simone de Beauvoir. बुआ, हमारे जो बुआ जी होते हैं, पापा की बहन बुआ, ठीक है, तो उस बुआ से आपने याद रखना है कि ये जो बुआ जी थे, ये बुआ जी बड़े खतरनाक औरत थी, और कैसे खतरनाक थी मैं अभी बताऊंगा। और 1908 में पैदा हुए, 86 में मर गए। तो इनका जो रिलेशन था हमारे Jean Paul Sartre, S A R T R E, Jean Paul Sartre पे मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, एग्जिस्टेंशियलिज्म में मैं इस राइटर को कवर कर चुका हूं। तो क्या था कि Simone de Beauvoir भी फ्रेंच थी, फ्रेंच राइटर थी, एग्जिस्टेंशियलिस्ट फिलोसोफर भी थी, फेमिनिस्ट भी थी और थियरिस्ट भी थी। ये सारी चीजें आपने याद रखनी कि फ्रेंच थी, ठीक है, फ्रेंच। कल मैंने Elaine Showalter पे वीडियो बनाई थी, she was American and Simone de Beauvoir was French, ठीक है जी, ये बात याद रखना। तो Jean Paul Sartre जो था एग्जिस्टेंशियलिज्म का बहुत बड़ा नाम है। तो इनके, इनका जो एक रिलेशन था वो बहुत ही एक अव्वल दर्जे का था, बिल्कुल प्लेटोनिक लव था। प्लेटोनिक तो नहीं कर सकते हम पूरी तरह, लेकिन एक सोल पार्टनरशिप थी। तो Simone de Beauvoir जब छोटी थी तो इसके पापा खुद कहते थे, ही यूज टू बोस्ट, मतलब शेखी बगाड़ता था, that my Simone thinks like a man. तो शुरू से ही Simone de Beauvoir की सोच कुछ बहुत सॉलिड तरीके की थी, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि जब ये कॉलेज गई तो कॉलेज में जान पहचान हुई Jean Paul Sartre से। इसने कोई टेस्ट दिया था कोई स्कॉलरशिप के लिए, तो उसमें क्या हुआ कि पहला स्थान फर्स्ट कौन आया, Jean Paul Sartre, ठीक है, और सेकंड आई Simone de Beauvoir। तो वहां पर थोड़ा सा शायद अट्रैक्ट हो गई है इसकी तरफ, क्योंकि सेपियोसेक्सुअल लोग होते हैं जो भी पढ़ाई में होते हैं, जैसे आप लोग हैं, हम लोग हैं, पढ़ाई में जो लोग हैं हम सेपियोसेक्सुअल होते हैं। सेपियोसेक्सुअल मतलब कि आप किसी की इंटेलेक्ट से इन्फ्लुएंस हो रहे हो। तो उस तरीके से ये भी हालांकि इनकी अच्छी सेटिंग हो गई और इन एक हिसाब से इन्होंने रिलेशनशिप शुरू किया। अब धीरे धीरे क्या हुआ कि Simone de Beauvoir एक वैसे एक मिडिल क्लास फैमिली से थी, लोअर मिडिल क्लास, आप लोअर तो नहीं लेकिन मिडिल क्लास मतलब कि इतनी अमीर नहीं थी, है ना। Jean Paul Sartre थोड़ा अमीर था। तो क्या हुआ कि धीरे धीरे इसने, इसने बोला कि हम एक प्रोविजनल रिलेशनशिप में आ जाते हैं, let us sign a lease for two years, ठीक है, कुछ इस टाइप का। आप सोचो इनकी सोच देखना कितनी मॉडर्न है ना, तो सेक्स के बारे में है, सेक्सुअल अफेयर्स है, कुछ भी है, रिलेशनशिप्स के बारे में कितनी इनकी ब्रॉड सोच थी उस टाइम पे, है ना, ट्वेंटी सेंचुरी में। तो क्या होता है कि ये कहता है कि भाई चल भाई अब ऐसा करते हैं रिलीज, तो ये बोलती है कि नहीं नहीं नहीं, मतलब कि ठीक है रिलेशनशिप ठीक है। फिर ये कहता है कि चलो लेट्स गेट मैरिड, तो इसने बोला कि नहीं I don't have dowry to give, मेरे पास दहेज नहीं है तो मैं शादी इज इम्पॉसिबल। तो जीन पॉल सार्टर ने बोला चलो कोई बात नहीं, so we will start a relationship जो कि एक सोल पार्टनरशिप होगी और पूरी जिंदगी भर चलेगी। How beautiful it is, it was so lovely to read about their love story. But इसमें भी बहुत सारे लूप होल्स हैं, वो मैं बताऊंगा धीरे धीरे क्या है। तो क्या हुआ कि इन्होंने शायद 51 इयर्स तक till their death they were in a soul partnership, और जीन पॉल सार्टर ने भी शादी नहीं की, इसने भी शादी नहीं की, ना ही बच्चे पैदा किए ना इसने किए, ठीक है। तो इनके एक सोल पार्टनरशिप रही, आपस में इनका रिलेशनशिप रहा और बहुत फेमस रिलेशनशिप था। अब उसी बीच क्या हुआ कि Simone de Beauvoir की एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि बायसेक्सुअल थी ये, मतलब कि इसका इंटरेस्ट लड़कियों में भी था, ठीक है। तो लड़कियों में इंटरेस्ट था, तो क्या हुआ कि एक बार कोई राइटर है उसने एक मेमोर लिखा है अपना, तो उसमें उसने लिखा है कि I was a student of Simone de Beauvoir and Simone de Beauvoir was in her thirties at that time. तो उस टाइम क्या हुआ कि भाई उसने मुझे एक्सप्लॉइट किया सेक्सुअली, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि अपने बच्चों के साथ भी सेक्सुअली उसको एक्सप्लॉइट करती थी, मतलब कि बायसेक्सुअल थी, लड़कियों के साथ भी इसके अफेयर थे। एक राइटर और थी, वो सत्रह साल की थी उस वक्त, तो उसने इस पे चार्जेस लगाए कि जो मेरी मैडम है वो मेरे साथ गंदी गंदी हरकतें करती है, she tried to seduce me, right. तो उसमें क्या हुआ कि उसके बाद इसको एक्सपेंड कर दिया था, सस्पेंड कर दिया था, ठीक है, सस्पेंड कर दिया था Simone de Beauvoir को नौकरी से। और उसके बाद क्या हुआ कि एज ऑफ कंसेंट जो थी फ्रांस में 15 इयर्स थी और वो लड़की 17 साल की थी। तो क्या हुआ कि ये मतलब जीत गई एक हिसाब से, इसको परमिशन मिल गई वापस, इसका लाइसेंस जो था पढ़ाने का वो ठीक हो गया। तो ये ये दिक्कत थी। तो आप समझ सकते हो कि ये बाइसेक्सुअल थी, लड़कियों के साथ भी रिलेशन थे। हालांकि जब अभी हम एक नॉवल की बात करेंगे तो वो नॉवल जो है वो पूरा उसने उसी बारे में लिखा है जो इनके रिलेशंस रहे हैं। हालांकि जीन पॉल सार्टर भी इतना दूध का धुला आदमी नहीं था, इसके भी सेक्सुअल अफेयर्स रहे एक दूसरे से। हालांकि इनका भी आपस में तो सेक्सुअल अफेयर था ही, हालांकि ये साथ नहीं रहते थे लेकिन सेक्सुअल अफेयर था। तो इसने अपनी जो ये इनका जो रिलेशन था इसको एक नाम दिया, मॉर्गेनेटिक, मॉर्गेनेटिक मैरिज। अभी आऊंगा पॉइंट पे आऊंगा, Simone de Beauvoir के साथ वर्क्स बताऊंगा, इसके आइडियाज बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा। अभी मजा लो इनकी थोड़ा पर्सनल लाइफ का, आपको बहुत कुछ यही है लिटरेचर का असली निचोड़ यही है, रस। रस आपको तभी आएगा ना, आप लिटरेचर पढ़ रहे हो, रस तभी आएगा ना जब ऐसी चीजें आपको पता होगी राइटर्स के बारे में, इतनी अलग अलग चीजें जो हम इंडिया में सिर्फ इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। तो मॉर्गेनेटिक, मॉर्गेनेटिक मैरिज का मतलब होता है it is a legal marriage, मतलब कि इट इज लीगल है ना। लेकिन इसमें क्या होता है कि जो मैन होता है वो हायर क्लास का होता है, वुमन लोअर क्लास की होती है, और वुमन का उसकी प्रॉपर्टी पे कोई हक नहीं होता है, ना ही उसके बच्चों का अपने बाप की प्रॉपर्टी पे कोई हक होता है। तो ये उसे कहते हैं morganatic marriage, though it is legal. तो एक हिसाब से इसने कहा कि हमारी मॉर्गेनेटिक मैरिज टाइप ही एक मैरिज है, हालांकि दे वर नॉट मैरिड, है ना। तो उनका एक रिलेशनशिप था। अब इस बीच क्या होता है कि जो Simone de Beauvoir है उसका एक रिलेशन था, एक राइटर था नेल्सन नेल्सन, अब उसका नाम भूल गया मैं, नेल्सन एल्गर, एल्गर कुछ ऐसा नाम था, नाम इंपॉर्टेंट नहीं है इसीलिए मैंने याद भी नहीं रखा, मैं थोड़ा सा ऐसे ही याद है। तो एक ये अमेरिकन राइटर था वैसे ये, तो इसके साथ भी इसका अफेयर था Simone de Beauvoir का, है ना। तो हालांकि ये तो सोल पार्टनरशिप था ही, एक तो परमानेंट रखा ही हुआ था इसने, बट इट्स हर चॉइस। <laughs> चार रखे चाहे पांच रखे, इट्स हर चॉइस, ठीक है। तो चॉइस की जब बात आती है तो वहां पे Feminism आगे खत्म हो जाता है, खत्म हो या शुरू हो या चले, कुछ भी कह सकते हो। चलो, तो Simone de Beauvoir की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले इसका जो बहुत फेमस वर्क है वो है the second sex, second sex 1949। ये जो सेकंड सेक्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा, खैर अलावा छोड़ो, पहले मैं इसी के बारे में बता देता हूं। तो अब ये क्या है, this work is divided in two volumes. पहली वॉल्यूम का टाइटल है फैक्ट्स एंड मिथ्स, ठीक है। दूसरा है लिव्ड एक्सपीरियंस, लिव्ड एक्सपीरियंस, ठीक है जी। पहली वॉल्यूम, दूसरी वॉल्यूम, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से दिख रहा होगा। Facts and myths first volume, lived experience second volume, 1949 में पब्लिश हुआ, याद रखना है, ठीक है। सेक्सुअल पॉलिटिक्स और सेकंड सेक्स इंपॉर्टेंट है, सेक्सुअल पॉलिटिक्स केट मिलेट का है और सेकंड सेक्स Simone de Beauvoir का है। तो अब क्या होता है कि फैक्ट्स एंड मिथ्स, अब फैक्ट्स एंड मिथ्स में ही सबसे पहले बात करती है कि जो विमेन है, मतलब कि जो मेन है, उनको डिफॉल्ट माना जाता है। देखो आपके फोन में जो पहले छोटे फोन होते थे, अभी भी है, डिफॉल्ट सेटिंग होती है। डिफॉल्ट सेटिंग का मतलब है कि जो कि ऑलरेडी वहां पे है, जो कि बेसिक है। तो ये कहती है कि मेन को डिफॉल्ट समझा जाता है, मतलब कि जो कि एग्जिस्टेंस में है, जिनका जो एक बेसिक में आते हैं, और विमेन को अदर समझा जाता है, ठीक है, अदर। तो ये इस पार्ट में, इस वॉल्यूम में क्वेश्चन करती है that what is woman, what is woman, कि भाई वुमन है क्या, डिफॉल्ट सेटिंग है या अदर है। तो इसको अदरनेस जो ये कहती है कि विमेन को जो है अदर समझा जाता है। सेकंड सेक्स का मतलब ही यही है। सेक्स देखो दो प्रकार के होते हैं, मेल फीमेल, हालांकि थर्ड सेक्स भी होता है जो कि ट्रांसजेंडर या फिर बायसेक्सुअल, होमोसेक्सुअल, जो, जो कुछ भी है, लेकिन फर्स्ट सेक्स जो है वो किसको माना जाता है, मेन को, ठीक है। तो इसका बोलने का मतलब है कि फर्स्ट सेक्स मेन को माना जाता है, फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा उन्हीं को दी जाती है, तो इसीलिए जो फीमेल का सेक्स है वो सेकंड सेक्स बनकर रह जाता है, मतलब कि अदर, ठीक है। ये अदरनेस जो है इससे परेशान है Simone de Beauvoir, ठीक है। तो अब ये कहती है कि आप हर चीज में जो आपकी बायोलॉजी है उसको नहीं घुसा सकते, कि हर जगह बायोलॉजी की बात नहीं कर सकते। आप बायोलॉजी की बात कीजिए, आप ऑन्टोलॉजी मतलब कि नेचर ऑफ बीइंग, आप वहां पे बायोलॉजी की बात कीजिए, आप जहां फिजियोलॉजी की आपकी बात करनी है, इकोनॉमिक सोशल, वहां पे आप बात कीजिए जहां जरूरत है, लेकिन आप बायोलॉजी के बेस पे आप वैल्यूज सेट नहीं कर सकते हो, ठीक है। You can not set the values and standards on the basis of your biology, right. तो बायोलॉजी को आप साइड में रखिए, तो हमें अदरनेस नहीं कीजिए, ठीक है। अब इसमें ये यही सारी बात करती है फिजियोलॉजी वगैरह की। अब जो लिव्ड एक्सपीरियंस है, लिव्ड एक्सपीरियंस में ये बताती है 2 से 4 साल के एक चाइल्ड जो होता है उसको, उसका एग्जाम्पल लेती है, ठीक है। उसमें कहती है कि जब एक बच्चा पैदा होता है, वो अगर लड़का है, ठीक है, अगर वो लड़का है तो उसे बताता है you are a little man, ठीक है, उसे बताया जाता है that you are a man and these are your duties and your roles and contribution in the society और these are your powers, right. तो उसे बताया जाता है कि तू एक खतरनाक बंदा है। लेकिन जब एक बच्ची पैदा होती है तो उसे बताया जाता है कि तू एक वुमन है, तू एक लड़की है, you are feminine, you are weak, you are second, you are second, you are other, ठीक है। और उसको उसके रोल्स बताया जाता है कि ऐसा नहीं करना है, वैसा नहीं करना है, वैसा नहीं करना है, वैसा नहीं करना है। तो वो जो सोसाइटी है वो सोसाइटी उसको एक हिसाब से बना रही है, एक हिसाब से उसको एक्सप्लॉइट कर रही है और उसको फोर्स कर रही है, प्रेशराइज कर रही है कि आपको ये ये रोल्स निभाने हैं। तो जो डिस्कवरी ऑफ सेक्स है, discovery of sex is itself as paining as weaning. Weaning इसने एक, ये इसकी खुद की वर्डिंग है, वीनिंग, है ना। वीनिंग का मतलब होता है जब एक बच्चा अपनी मम्मी का दूध पी रहा है और उसे आदत हो गई है मम्मी का दूध पीने की और उसके बिना वो रह नहीं सकता है, उसे उस दूध से छुड़वा दिया जाता है और उसे कुछ और खाने पे मजबूर किया जाता है, उसे कहते हैं <clears throat> वीनिंग। जब आप किसी चीज पे डिपेंडेंट हो और आपको उस चीज से अलग करके किसी और चीज में लगा दिया जाता है। तो वीनिंग का मतलब है कि आपको जब आपका जो आपको लगता है कि हाँ यार आई एम अ फीमेल, मेरे कुछ अपना खुद का भी एक एग्जिस्टेंस होना चाहिए और आप कहीं से कनेक्ट हो भी जाते हो, लेकिन फिर आपको बताया जाता है कि नहीं, आपको ये नहीं करना है, आपको वो करना है, आपको ये नहीं करना है, you are not suppose to do this and that, right. तो उस चीज को इसने कहा है कि बहुत पेनफुल होता है जब एक वुमन को उसका सेल्फ डिस्कवरी होती है, उसको बताया जाता है that you are second sex. ये ये भी कहती है कि एरिस्टोटल ने कहा है that a female is a woman by virtue with a certain lack of qualities. Woman या फिर female is a woman by virtue with certain lack of qualities, मतलब कि औरत एक वर्च्यू है, लेकिन वो वर्च्यू कैसे है, with the lack of some qualities, मतलब कि जो मैन में नहीं है वो वुमन में है, इसीलिए वो वुमन है, राइट। तो इसीलिए ये कहती है, एक और राइटर भी है, उसने भी एक ऐसी बात बोली है that woman is an imperfect man. Imperfect man का जो टाइटल है वो वुमन को दिया गया है। तो ये कहती है भाई ये सारी चीजों की ये अगेंस्ट है, इस चीजों से बहुत हताश होती है हमारी बुआ जी। तो वो कहती है कि ये चीजें एक्सेप्टेड नहीं है, ठीक है। वुमन की एक अपनी एक आइडेंटिटी होनी चाहिए, उसका एक अपना एग्जिस्टेंस होना चाहिए। मैंने बताया एग्जिस्टेंशियल, अम, एग्जिस्टेंशियलिज्म की भी ये बात करेगी Simone de Beauvoir। इसने एक एस्से लिखा है, उस एस्से का टाइटल मैं आपको बताता हूँ, इतना आप याद रख लेना सेकंड सेक्स का, है ना। पहले मैं सेकंड सेक्स की एक आपको कोटेशन बता देता हूं जो रह गई है, जो कि वर्ल्ड फेमस है और बहुत आप बहुत सारे लोगों को पता भी होगा। तो उसका क्या कहती है, one is not born but rather becomes a woman, becomes a woman. देखो ये वर्ल्ड फेमस लाइन है, one is not born but rather becomes a woman, ठीक है। तो इसने बोला है कि एक जो औरत है वो पैदा नहीं होती है बल्कि उसको बनाया जाता है, उसको वुमन बनाया जाता है सोसाइटी के द्वारा कि तू वुमन है, तुझे ये ये करना है, तेरे ये रोल्स है, ठीक है। तो इस पे क्या होता है कि इसी लाइन पे जूडिथ बटलर, जूडिथ बटलर भी एक फेमस फेमिनिस्ट है। अब जो जूडिथ बटलर है इसने कहा है कि जो ये लाइन है one is not born rather becomes a woman, इस लाइन से Simone de Beauvoir ये बताना चाहती है कि क्या बताना चाहती है, सेक्स और जेंडर में डिफरेंशिएट करना चाहती है। सेक्स और जेंडर ये दो चीजें हैं। सेक्स है आप जब पैदा होते हो आपका सेक्स, सेक्स मतलब कि आप मेल हो या फीमेल हो, क्या हो, वो आपका बायोलॉजिकल चीज जो है। लेकिन जेंडर जो है this is something you acquire as you grow up, right. तो जेंडर है जब आप बड़े होते हो आपको बताया जाता है कि आप वुमन हो, आपको बताया जाता है आप मैन हो, आपको ये ये करना है, आप वुमन हो, आपको ये ये करना है। तो जेंडर है जो कि सोशली कंस्ट्रक्टेड चीज है और सेक्स है जो कि बायोलॉजिकल है, ठीक है। इन दो चीजों में डिफरेंशिएट करना चाहती है Simone de Beauvoir, ठीक है, इस लाइन से, ठीक है, सेक्स एंड जेंडर में। तो ये चीज आप समझ लो। चलो, तो ये वर्ल्ड फेमस लाइन है, ये याद रख लेना, किस वर्क में ये भी याद रख लेना, लेना है, सेकंड सेक्स में है। अब मैं आपको बताता हूं एक एसे जो कि काफी इंपॉर्टेंट नाम है उसका, the ethics of ambiguity, the ethics of ambiguity. अगर आपको याद हो, अगर आपने मेरा न्यू क्रिटिसिज्म वाले सारे लेक्चर्स देखे हैं तो उसमें seven types of ambiguity William Empson का मैंने डिस्कस किया है। तो न्यू क्रिटिसिज्म आप प्लेलिस्ट में जाइए, मेरे चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहां सब कुछ चेक कीजिए, सारा है, सब कुछ है, new criticism, new historicism, post structuralism, deconstruction, सब कुछ मिलेगा आपको। तो seven types of ambiguity, ambiguity का मतलब होता है जो चीज क्लियर ना हो, ठीक है, जिसमें बहुत सारी इंटरप्रिटेशंस हो, धुंधला, वेग, वेग, वोग, हाँ वेग। द एथिक्स ऑफ एम्बिग्यूटी आया 1947 में जब भारत आजाद हुआ था, ठीक है, और इसके दो साल बाद आया सेकंड सेक्स। तो द एथिक्स ऑफ एम्बिग्यूटी में ये फ्रीडम की बात करती है कि अ मैन इज फ्री, वो फ्री है, कुछ भी कर सकता है। क्यों फ्री है? बिकॉज ऑफ हिज नथिंगनेस। उसकी जो नथिंगनेस है, being and nothingness Jean Paul Sartre का वर्क है, उससे उसके रिस्पॉन्स में भी काफी कुछ लिखती है, उसके बारे में भी काफी कुछ डिस्कस करेगी, ठीक है, क्योंकि इन ये एक दूसरे के वर्क्स पढ़ा करते थे, Jean Paul Sartre और Simone de Beauvoir एक दूसरे के वर्क्स पढ़ा करते थे, एक दूसरे के साथ डिस्कशन किया करते थे, डिबेट्स में जाया करते थे, ये सारी चीज़ें थी। तो एथिक्स और ऑफ एम्बिग्यूटी में ये फ्रीडम वगैरह की बात करेगी, फ्रीडम की बात करेगी और एथिक्स की बात करेगी थोड़ा, ठीक है। तो ये आपने याद रखना, नॉन फिक्शन है, ये एस्से है। वैसे तो जो सेकंड सेक्स है वो भी एक हिसाब से ट्रीटीज थी, लेकिन उसके बाद वो एक वर्क बुक समझ लीजिए, उसको बुक ही थी उसके बाद, वैसे ट्रीटीज थी basically. The ethics of ambiguity एक एस्से है, नॉन फिक्शन वर्क है, ठीक है। इसके तीन चार मैं आपको नॉवेल्स भी बताऊंगा अभी। चलो, तो अब हम बात करते हैं दो नॉवेल्स की जो इसने लिखे हैं, ठीक है, उसके बारे में बताऊंगा क्या क्या उसमें बोला है। She came to stay, पहला है she Came to Stay 1943। अब शी केम टू स्टे में ये क्या बात कर रही है, देखो दो हीरोइंस थी, एक्ट्रेस थी, तो उनके साथ क्या था कि अफेयर चल रहा था जीन पॉल सार्टर का, मतलब कि दोस्ती थी, इन दोनों की दोस्ती थी। तो she has described their sexual affair with those two actresses, right. तो उसका क्या था कि जीन पॉल सार्टर ने पहले उसको प्रपोज किया, उसने मना कर दिया, फिर उसने किसी और से शादी कर ली। तो इसका भी शायद कुछ सेक्सुअल उसके साथ अफेयर रहा हो लड़की के साथ, क्योंकि बायसेक्सुअल तो हमारे Simone de Beauvoir जी थे ही, राइट। तो शी केम टू स्टे मतलब कि इसमें बात की गई है जो कि रिलेशनशिप है इन दोनों का उन दोनों लड़कियों के साथ, एक्ट्रेस। उनके नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, इसीलिए नाम भी थोड़े अजीब से हैं। तो मैं, एक का नाम ओल्गा है, ओल्गा है, और एक का नाम कुछ वांगो, वांगो कुछ इस, वांगो कुछ ऐसा है, ओल्गा वांगो। नाम इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, है ना, तो इसलिए मैं आपको, इसलिए मैंने ये चीज़ याद नहीं की। तो मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि ये उन दो के जो रिलेशनशिप है उसके बीच में जो कुछ भी इनका है उसके बारे में इसमें बात हुई है, ठीक है। शी केम टू स्टे। अब अगला वर्क है <laughs> मैंडरिन, मैंडरिन 1954, ठीक है, Mandarins, एस बी लास्ट में, Mandarins. अब Mandarins में क्या है, जो मैंने आपको नेल्सन, वो जो एक्टर, एक्टर नहीं राइटर था, अमेरिकन राइटर था, उसके साथ जिसके साथ अफेयर था Simone de Beauvoir का। देखो मैंने क्यों बताया पर्सनल लाइफ का, इन वर्क्स में सारे पर्सनल लाइफ के बारे में बात हुई है, इसीलिए हमें पर्सनल लाइफ पता होना चाहिए राइटर की। तो Mandarins जो है उसमें उसने जो उस, इसका अफेयर था, Simone de Beauvoir का अफेयर था नेल्सन के साथ, उसको उसने बहुत एक्सप्लेन किया। मैं हंस क्यों रहा था, अभी हंस में इसलिए रहा था क्योंकि बाद में उस राइटर को इश्यूज हो गए थे कि भाई इतनी फ्रैंकली आपने हमारे बीच जो भी हमारे सेक्सुअल रिलेशंस रहे हैं, हमारे सेक्सुअल रिलेशंस को आपने इतनी फ्रैंकली आपने इस वर्क में क्यों बताया, है? तो उसको उससे प्रॉब्लम हो गई थी थोड़ी। तो इसने वो जो रिलेशन था इसका उसके बारे में इस, इसमें बात की Mandarins। ये बहुत फेमस नॉवल है, इसके लिए इसको प्राइज भी मिला है, Mandarins के लिए भी प्राइज मिला है और उसके लिए भी प्राइज मिला है, शी केम टू स्टे। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब लास्ट में मैं आपको तीन चार नॉवेल्स इसके बताऊंगा जो माइनर है, इतने माइनर भी नहीं है, याद रखने हैं। तो उससे पहले मैं आपको क्या बताऊंगा, सब कुछ ही हो गया, क्या बताऊंगा मैं, कई बार मैं भूल भी जाता हूँ। हाँ, उससे पहले मैंने आपको बताना था मेमोयर्स। इसने एक अपने मेमोयर्स लिखे, memoirs of a dutiful daughter. अपनी जो यूथ है, अपनी जो जवानी के बारे में इसने लिखा है memoirs of a dutiful daughter में। कहीं भी आ सकता है कि भाई इसकी ऑटोबायोग्राफी Simone de Beauvoir की कौन सी थी, ठीक है। इसकी डेट है नहीं यहाँ पे, है ना, वहाँ मेंशन नहीं थी, डेट मैं बता नहीं पाऊंगा। और अब मैं आपको बताता हूँ चार वर्क्स, ठीक है, जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। मेमोयर्स ऑफ ड्यूटीफुल डॉटर इसका ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा हूँ इसके चार वर्क्स जो आपको याद रखने हैं, ठीक है, कहीं भी आ सकते हैं। The blood of others, the blood दूसरों का खून, The blood of others 1945, ये नॉवल है, ठीक है। ऑल मैन आर मॉर्टल, <laughs> आपने पेपर वन में पढ़ा होगा, all man are mortal, some man are not mortal, ठीक है, जो स्क्वायर ऑफ अपोजिशन आप पढ़ते हो उसमें। तो ये टाइटल है all men are mortal, Simone de Beauvoir ji का है, 1946 में, एक साल बाद, ये भी नॉवल है। अगला है the coming of age, coming of age, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो जब मैं लिख लूंगा, और साथ में आप नोट डाउन भी कर सकते हो। 1970 लास्ट वर्क जो मैं आपको बता रहा हूं, when things of the spirit come first, when things of the spirit comes first, 1979, ठीक है। तो इतने वर्क्स आप याद रख लो, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले सकते हो, और नोट डाउन करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। वीडियो को पॉज कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, आप सभी लोग होशियार हो। तो इतने वर्क्स आप Simone de Beauvoir का याद रख लो। उससे पहले जो मैंने आपको बताए, जिनके बारे में थोड़ा थोड़ा बताया मैंने आपको, वो याद रख लो। इसका जो अफेयर्स थे थोड़ा उसके बारे में, और बायोसेक्सुअल थी, बड़ी खतरनाक बंदी थी, जो भी बोलो, बहुत ही फ्रैंक, बहुत ही एक्सप्लिसिट, बहुत ही एक्सट्रोवर्ट, बहुत ही मॉडर्न, बहुत ही इंटेलेक्चुअल और बहुत ही मज़ेदार बुआ जी, कसम से नमन है आपको साष्टांग। तो <laughs> बाकी और बहुत क्यूट सा था वो Jean Paul Sartre ना, हाइट में भी थोड़ा छोटा सा था और क्यूट सा था काफ़ी। इनका अच्छी अच्छी जोड़ी थी, फ्रेंच थी, Feminism हो गया, ठीक है, सब कुछ हो गया है ना, और कुछ नहीं बचा इसके बारे में जो मैंने आपको पढ़ाना था। तो बहुत बहुत शुक्रिया, खुश रहो, आबाद रहो, किसी की जान किसी की फरियाद रहो। इंस्टाग्राम पे फॉलो करो और मज़े करो, एड्स आती है बीच में देख लिया करो, मेरा पैसा बन जाएगा, <laughs> ठीक है। और मज़े करो यार, नेट जे आर एफ निकालो, खुश रहो, ठीक है, ठीक है, बाय, अगले लेक्चर में मिलते हैं, ओके।